Hello student, welcome back to Prabha Law Classes. आज हम देखेंगे कि जो हमारी 8 schedule में 22 languages हैं वो किस ईयर में उन्हें रिकॉग्निशन मिली थी और कौन सी लैंग्वेज किस स्टेट से बिलोंग करती है, उसको लर्न करने की हम साथ में ट्रिक भी सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आसामी, आसामी नॉर्मल सी बात है कि आसामी है तो कहाँ की लैंग्वेज होगी, असम की ही होगी, ठीक है। बंगाली है, वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल में ही बोली जाती होगी, बंगाली है तो। गुजराती है तो ये गुजरात में ही बोली जाती होगी, इसके लिए कोई ट्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। हिंदी है, ये जो हमारा नॉर्थ इंडिया है इसमें बोली जाती है। कश्मीरी है, नॉर्मल सी बात है, जम्मू कश्मीर में ही बोली जाती होगी। अब आ रही है कन्नड़ की, तो कन्नड़ है तो कर्नाटका में बोली जाएगी। मलयालम है, मलयालम यानी कि अब बताइए, अब मलेरिया अगर हो जाएगा तो करेला खाना तो उसमें फ़ायदेमंद होता है, करेला खाओ नहीं तो करेले जैसी कड़वी कड़वी दवाइयाँ खाओ, तो मलयालम केरला। उसकी बात है मराठी। अब मराठी की बात आई है तो महाराष्ट्र यानी कि मराठी महाराष्ट्र की है, तो इसमें ऐसी कोई ट्रिक की ज़रूरत नहीं है, आप एक दो बार, अ, कंबाइन करके पढ़ेंगे तो तब भी लर्न हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं हमारी उड़िया, तो नॉर्मल सी बात है उड़िया है तो उड़ीसा की लैंग्वेज होगी। नेक्स्ट है पंजाबी, पंजाब की। संस्कृत, अब ये कह रहा है कि संस्कृत, अब संस्कृत में नाटक करना क्या आसान काम है? संस्कृत का नाटक यानी कि कर्नाटक। अरे हिंदी में नाटक कर लो, इंग्लिश में नाटक कर लो, संस्कृत में नाटक करना इजी थोड़ी ना है। तो संस्कृत हो गई आपकी कर्नाटक। उसके बाद है तमिल, नॉर्मल सी बात है तमिलनाडु में ही होगी। तेलुगु, तेलुगु से लगाएं तेलंगाना। अब क्योंकि जो तेलंगाना है आपका, ये पहले आंध्र प्रदेश का ही पार्ट था, तो नॉर्मल सी बात है जो लोग तेलुगु बोलते हैं तेलंगाना के, तो वो थोड़े बहुत तो आंध्र प्रदेश में भी होंगे, तो यहाँ पे दोनों स्टेट में क्या बोली जाती है, तेलुगु बोली जाती है। नेक्स्ट आपकी बात है उर्दू। उर्दू किस एरिया में बोली जाएगी, जो मुस्लिम बहुल एरिया है। तो जम्मू कश्मीर आपको पता ही है कि मुस्लिम बहुल एरिया है। तेलंगाना आपने, अ, जो ओवैसी जी हैं वो तेलंगाना को ही बिलोंग करते हैं, तो नॉर्मल सी बात है वहाँ पे मुस्लिम बहुल एरिया है। और उत्तर प्रदेश में तो आप जानते ही हैं। तो ये तीनों स्टेट हैं, इसमें क्या है, उर्दू लैंग्वेज है इनकी।
नेक्स्ट आती है हमारी सिंधी। देखिए सिंधी की अगर हम बात करें, देखिए मैप की अगर मैं बात करूं तो जो हमारी सिंधु नदी है वो आपकी इस साइड से बहती है, ठीक है। अब जब इस साइड से सिंधु नदी बह रही है तो सिंधी यानी कि हम यहाँ लगा रहे हैं सिंधी से सिंधु नदी। अब सिंधु नदी इधर बह रही है तो ये यहाँ ये आप क्या हो गया राजस्थान, ये हो गया आपका गुजरात, ठीक है, ये गुजरात का एरिया हो गया, और इससे यहीं पे लगा हुआ है हमारा ये एमपी। तो सिंधी यानी कि सिंधु नदी की तरफ जो नद, आपके स्टेट आ रहे हैं वो बोलते हैं आपकी सिंधी, ठीक है। तो राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, और एमपी इसलिए ले लिया क्योंकि हमारे थोड़े राजस्थान से मिला हुआ है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा कोंकणी। कोंकणी से हम लेंगे कौन, यानी कि गोवा में हमारे कौन आता है, कौन कौन जो है नहीं आता है, हमें कोई मतलब नहीं है, यानी कि गोवा वालों को कोई मतलब नहीं है, कोई आए कोई जाए, यानी कि कौन आ रहा है कौन नहीं, गोवा वालों को कोई मतलब नहीं। नेक्स्ट आपके मणिपुरी। मणिपुरी जैसा आप समझ सकते हो कि मणिपुर में ही बोली जाएगी। नेपाली, नेपाली की अगर हम यहाँ पर बात करें मीन्स नेपाली सांप, इसे कैसे याद करेंगे हम, नेपाली सांप। सांप यानी कि ये हो गया हमारा एस से हो गया सिक्किम, ए से हो गया असम, और जो हमारा ये ए पी है, ए पी से हो गया हमारा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो ये जो हमारे तीन स्टेट हैं इसमें क्या बोली जाती है, नेपाली, नेपाली सांप, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं तो सिक्किम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये हमारा सिक्किम है, ठीक है, ये हमारा यहाँ पर असम है, और ये है हमारा इधर अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो ये इधर के एरिया के ही हैं, ठीक है, इसलिए ये मत सोचिएगा एपी से कहीं आंध्र प्रदेश तो नहीं हो सकता, क्यों, आंध्र प्रदेश ये यहाँ पर है मैप में, तो ये अलग है बिल्कुल, इसलिए यहाँ पे जो पास पास में है आपके असम हो गया आपका अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम, ठीक है। और नेपाल आपको पता ही है कि नेपाल यहाँ पर है, ठीक है। अभी थोड़े इधर इसके पास पास के एरिया है तो नॉर्मल सी बात है नेपाली <clears throat> का कुछ तो इफेक्ट पड़ना ही है, ठीक है। तो ये हमारी हो गई LANGUAGES और ये स्टेट हो गया ये वाले। एक चीज और बता दूं, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, इस तरह से आप बोलकर भी एक साथ लर्न करेंगे तो ये आपकी 1992 में ही आपकी इन्हें रिकॉग्निशन मिली थी। और यहाँ पर जो सिंधी है हमारी ये 1967 में से रिकॉग्निशन मिली थी। नेक्स्ट है बोडो। बोडो।
अब जो बारिश है मेघालय में वो इतनी आसान है, कितनी इतनी आसान है। मेघालय बारिश होती रहती है, आपने सुना नाम ही मेघा है, यानी कि मेघा वर्षा बादल। तो मेघालय में आ, जो आ, इतनी आसान है बारिश होनी, मेघा होनी, कि बस बोल दो कि बारिश होनी है, एकदम हो जाती है, ठीक है, सिर्फ बोल दो और जो मेघालय है उसमें आसानी से बारिश हो जाती है, ठीक है। तो बोडो हो गई हमारी असम और मेघालय की। नेक्स्ट आपकी डोगरी। देखिए अगर आप जम्मू या फिर हिमाचल एरिया जा रहे हैं तो थोड़ा सा ये हिल एरिया है, तो यहाँ पे आप अच्छा ही है कि डॉग को ना लेके जाएं, कोई खच्चर वगैरह ले जाएं जिसके ऊपर आप सामान जो है रख दें और आपको इजी हो थोड़ा चढ़ाई करने में। तो नेक्स्ट आपका मैथाली और संथाली बची हैं। देखिए मैथाली दोनों में लास्ट में क्या आ रहा है, दोनों में आ रहा है थाली और इसमें भी आ रहा है थाली। तो अब इसमें है मैं थाली, यानी कि मेरी थाली है, मैं सिर्फ एक को तो एडजस्ट कर सकता हूँ, यानी कि दूसरे को नहीं। तो यहाँ पे बिहार अगर देखें तो बिहार जो है, झारखंड जो है आपका बिहार का ही पार्ट था पहले, ठीक है, झारखंड जो था ये बिहार का ही पार्ट था। तो नॉर्मल सी बात है, बिहार बोल रहा है कि मैं थाली मेरी थाली है, तो ठीक है मैं झारखंड को दे दूंगा क्योंकि मेरा ही पहला पहला मेरा ही भाई था, मतलब मेरा ही उससे निकला हुआ है, तो इस वजह से मैं सिर्फ झारखंड को दो दे दूंगा, ठीक है, मेरी थाली है मैं सिर्फ झारखंड को दूंगा। तो मैं थाली, मैं थाली क्या हो गया, बिहार और झारखंड बोली जाती है। उसके बाद आता है संथाली। अब सैन थाली यानी कि जन थाली, हम बोल देते हैं इसको सैन को जन, सैन जन, जन थाली। अब जन थाली है तो नॉर्मल सी बात है कि एक लोग की तो होगी नहीं, ठीक है। अब देखिए अगर हम मैप के अकॉर्डिंग देखें, ये हमारा हमने छोटा सा मैप बनाया है यहाँ पर, तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल की बात करें तो आपको पता ही है कि यहाँ पे ये आपका वेस्ट बंगाल का थोड़ा सा एरिया है, ठीक है, यहाँ वेस्ट बंगाल आता है और यहाँ पे आपका ये झारखंड हो गया है, ये झारखंड है और ये आपका हो गया है उड़ीसा, ठीक है। तो आसपास के थोड़े लगे लगे ही हैं तीनों, तो ये मिलकर के एक साथ यहाँ पे ये हो जाती है जनथाली, यानी कि वेस्ट बंगाल, झारखंड और उड़ीसा। यहाँ पे क्योंकि आसपास में ही है तो इन ये तरह से क्या बन जा रहे हैं, थाली बन जा रहे हैं, जन थाली, यानी कि एक नहीं है दो तीन आपके स्टेट बन रहे हैं तो जन थाली बन जा रहा है। तो वहीं पे अगर देखा जाए तो मैथाली यानी कि बिहार झारखंड, यानी कि जैसे मैंने आपको भी बताया था, और संथाली यानी कि जनथाली ये हो गई है। तो इसमें आपके वेस्ट बंगाल, झारखंड और उड़ीसा। तो ये थी हमारी ट्रिक।
Thanks for watching. अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और जिससे कि नेक्स्ट वीडियो में आपकी इस तरह की आपकी बना सकूँ। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.